यहां अगर आउरंग जेव आता है तो सिवाजी भी उठ खड़े होगा साड़े 300 करोन रूपय काशी कारी डोर पे जब बना तो यहां का प्रधान मंत्री मजदूरों के साथ बैठ के खाना खा रहा है और जब ताज महल बना था साथ हजार करोन रूपय का तो मजदूरों को लाइन से खड़ा करके उसके हाथ को कटवा दिया था यह फर्क है इस फर्क को आप क्या बोलेंगे कि गोल्डेनेस था जब ताज महल बना था बड़ा हिस्टोरिकल मतलब पास्ट की एकोनॉमी की मैं बात करूँ देश में एक मित है कि मुगल के टाइम पे हमारी एकोनॉमी 25% ग्लोबल जीडीपी थी और भारत के गुलाम होने में सबसे बड़ा रोल ताज महल के उपर खजाना लुटाने का है बैया यह मुगलों को तो हमने इस देश ने 55 ट्रिलियन की दौलत दे दी तब भी तुम बिखारी बने पड़े हो भारत आर्थिक रूप से पूरा केवल अपनी एक बीबी को 14 सेट था वहां पे इतियास में बोला जाता है कि उसके जैसा बैंकर उस वक्त फ्रांस और लंडन में नहीं था पूरे यूरोप में था अकेले उस जगस सेट के पास इतना पैसा था खाजया साफ खाजया खरीब नवाज के बारे में क्या ख्याल है आपका